दोस्तों पिछले कुछ महीनों से हम बात कर रहे हैं रिफ्रेश रेट के बारे में इतने सारे कमेंटर्स ने हमसे पूछा कि भाई क्या है ये स्क्रीन रिफ्रेश रेट इससे क्या डिफरेंस पड़ता है इन फैट मुझे ये वीडियो पहले ही करना था लेकिन आज की वीडि लेकिन दोस्तों आपको रिफ्रेश रेट के बारे में बताने से पहले अगर पहली बार हमारे चानल पर आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए बेल आइकन बजाई है ताकि हमारे वीडियो के सब नोडिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे हम वीडियो अप्लोड करते है डोस्तों जब आपेक फोन के पास देखते हो पहली बार उसे लेती हो और कुछ करते हो फ़्जामपला लएप अगरे जब आप करते हो तो आपको नजर आता है कि यह जो फोन है यह तो फास्ट है स्मूघ है या फिन लगता है कि नहीं इतना ज़ादा फास्ट है बाई हम झ इसका मतलब आपकी जो स्क्रीन है वो कितने बार रिफ्रेश होती है अब देखिए मैं आपके सामने एक्जामपल देता हूँ अगर मैं कुछ चीज तीन बार रिफ्रेश करता हूँ और मेरा हाथ ऐसे जा रहा है तो आपको दिखेगा एक दो तीन और अगर वही चीज दस बा और रिफ्रेश को कि कंदे बार रिफ्रेश को है आपकी और कितना आपको ज्यादा स्मूथ दिखता है राइयर दे ऐस दोस्तों आपको एक रियल लाइफ एक्जामपल देरेता हूँ यह बै जो यह है 15 fps पर और यह जो है दोस्तों यह है 25 fps पर अब इन तीनों में से दोस्तों आपको सबसे ज्यादा smooth कौन सा लगा obviously 25 fps वाला ज्यादा smooth दिखा आपको yes refresh rate का जो science है वही है कि आपकी screen जो है refresh होती है जितनी ज्यादा refresh होती है उतना ज्यादा smooth होता है आपका experience तो आजकल का scenario क्या है smart phones का आप कोई भी smart phone ले लो अगर budget range का लोगे, mid range का भी लोगे, बहुत सारे अगर flagship के भी लोगे generally base is 60 hertz refresh rate जी हाँ यह एक standard है लोग लेते हैं लेकिन दोस्तों 2019 में especially जब OnePlus 7 Pro आया था उसके पहले भी कुछ phones आया थे लेकि OnePlus 7 Pro मास को पता चला कि 90 hertz की screen होती है अब 90 hertz यहने higher refresh rate, smoother the experience तो 7 Pro में आपको दिखा उसके बाद में बहुत सारे phones आए OnePlus 7T, 7T Pro, 120 hertz के भी बहुत सारे phones है इसका मतलब progressively दोस्तों अब हमारा जो smartphone का refresh rate है वो बढ़ते जा रहा है इसलिए हमें आज़के जो फोन आते हैं especially higher refresh rate के साथ वो ज्यादा smoother experience देते हैं और दोस्तों मेरा personal experience आपको बताता हूँ, एक बार मैंने 90 hertz इस्तेमाल किया, उसके बाद में अगर मैं downgrade करता हूँ 60 hertz पे, noticeable मुझे difference पता चलता है मुझे बता है, नहीं यार यह कुछ जिटरी लग रहा है, ऐसे लगता है, थोड़े frames दिख रहे है, मुझे smooth experience नहीं है, ऐसे लगता है तो 60 hertz और 90 hertz में बहुत ज़्यादा difference है, और इसलिए मैं आपको बताऊंगा, अगर आप ले सकते हो यह higher refresh rate की, 120 hertz की ज़रूरत नहीं है, 90 और 120 hertz में ज़्यादा difference नहीं लगता है लेकिन 90 hertz जो है, definitely is the sweet spot, बहुत अच्छी तरसे, at least आपकी जो smartphone की screen है, वो आपको दिखेगी लेकिन इसका एक disadvantage भी है, जी हाँ, अगर आपको ज़्यादा refresh करने है screen, इसका मतलब ज़्यादा power consumption होगा और यही बात है, about 15, 10-15% आपकी जो battery है, जल्दी घटेगी, याद रखिए, 60 hertz पे इतनी नहीं, लेकिन अगर 90 hertz या 120 hertz पे करते हो, तो about 15-20% ज़्यादा battery खाएगा और दोस्तों, आप जब normal चीजे करते हो, इसमें आपको यह नजर नहीं आएगा, लेकिन especially जब आप video व्यू करते हो, या फिर games वगेरे खेलते हो, क्योंकि fast action होता है, तो उसमें आपको definitely नजर आता है, जब आप गोलिया वगेरे जाड रहे हो, fps game खेल रहे हो, तो जो bullet होत यह वो pixelated कभी-कभी दिखती है, जो fast action scenes होते हैं, higher refresh rate में यह आपको नहीं दिखता है, बहुत ही smooth screen दिखती है, और हाँ दोस्तों, refresh rate के बारे में ही बात कर रहे हैं, तो और एक refresh rate होता है, जिसका नाम है touch refresh rate, yes, for example, iPhone पे, display जो है 60 Hz पे है, but जो touch refresh rate है, वो 120 Hz है, इसका मतलब आपका जो touch है, वो ज्यादा जल्दी वो register करता है, और ज्यादा जल्दी आपको response मिलता है, और हाँ दोस्तों, higher refresh rate सभी panel support करते हैं, मतलब IPS हो, LCD हो, या फिर आपके AMOLED, Super AMOLED screens भी हो, सभी पे चलता है, so that is one common, इसलिए दोस्तों, आपको K30 में इसका unboxing नहीं देखा, तो जर कर सका, कि भाई, what is this display refresh rate, touch refresh rate वगेरे, फिर भी आपको कोई सवाल है, तो comment section में जरूर पूछेगा, ये वीडियो अच्छा लगा, like करना मत भूलिए, अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर की लिएगा, चले दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो था, keep क्रकेंग!